Now it is one of the most important exercise of this chapter that is 3.6। इसमें आपको करना क्या है कि आप देखो, आपको दो इक्वेशंस दी होंगी, वो लीनियर नहीं है। वो इक्वेशंस आप गौर से देखेंगे तो लीनियर नहीं है, अभी मैं समझाऊंगा आपको। और उनको पहले कह रहा है लीनियर इक्वेशंस में कन्वर्ट करिए, फिर सॉल्व करिए। अब लीनियर किसे कहते हैं? ऐसी इक्वेशन जिसमें जो वेरिएबल होते हैं एक्स और वाई, उनकी पावर वन होती है, एग्जैक्टली वन होनी चाहिए, ना उससे ज़्यादा ना उससे कम। अब आप देखिए यहाँ पर कैसे नहीं है फिर ये linear. One upon two x लिखा है मैंने, इसको वन अपॉन टू को ब्रेक किया, one upon two into one upon x लिख सकते हैं, वन इंटू वन वन आ जाएगा न्यूमरेटर में, टू एक्स आ जाएगा नीचे, फिर उतना ही हो जाएगा। अब ये डिनोमिनेटर में एक्स है तो एक्स की पावर वन हुआ ना यहाँ पर, इसको अगर आप ऊपर लेके जाओगे तो आपने नाइन्थ में पढ़ रखा है तो एक्स की पावर वन जो डिनोमिनेटर में है न्यूमरेटर में आने पर माइनस वन हो जाएगा, तो जो वेरिएबल था उसकी पावर तो माइनस वन हो गई, तो ये लीनियर कहाँ से हुआ? इसीलिए ये लीनियर इक्वेशन नहीं है, इनको चेंज करना है। तो इसके लिए हम मानेंगे जो वन अपॉन एक्स है जो डिनोमिनेटर में है उसको कुछ अलग वेरिएबल मान लिया, ए मान लिया, वन अपॉन वाई को दूसरे वाले को हमने मान लिया बी। तो from equation first, equation first से क्या होगा, देखो वन अपॉन टू एक्स था, मैंने उसको ऐसे लिख लिया, one upon two into one upon x, one upon three y था, one upon three into one upon y equal to two. तो वन अपॉन एक्स के बदले ए रखेंगे, वन अपॉन वाई के बदले बी रखेंगे, तो ये इक्वेशन बनी। सेम कंडीशन इक्वेशन सेकंड के लिए भी करेंगे, यहाँ भी वन अपॉन एक्स के बदले ए और बी, दो इक्वेशन आई, इनको फिर एलिमिनेशन मेथड से सॉल्व करना है। अब मैंने इसको बी को एलिमिनेट किया है तो इसमें वन अपॉन थ्री है, इसमें वन अपॉन टू है, इसको भी वन अपॉन सिक्स बनाएंगे, इसको भी वन अपॉन सिक्स बनाएंगे, तो इसको वन अपॉन टू से मल्टीप्लाई किया, इसको वन अपॉन थ्री से मल्टीप्लाई किया, बराबर मल्टीप्लाई करके बराबर हो गया, फिर सब्ट्रैक्ट कर दिया, सब्ट्रैक्ट किया, देखिए साइन चेंज किया, यहाँ से एलसीएम लेकर के फिर आप देखेंगे कि हमने क्या किया, ये कैलकुलेशन है, अब कैलकुलेशन में तो आपको आना चाहिए कैलकुलेशन। तो यहाँ से फिर हमने ए की वैल्यू निकाली, ए इक्वल टू टू आ गया। अब ध्यान रहे कि one upon x equal to a था, तो one upon x equal to a की वैल्यू टू, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया two x equal to one, x equal to one upon two. हमने एक्स की वैल्यू निकालनी है ना, एक्स और वाई की वैल्यू। अब इसको मैंने डायरेक्ट कर दिया। कई बार ऐसा बताया जाता है कई बुक्स में और कई टीचर ऐसे बताते हैं कि ए की वैल्यू आई, फिर बी की निकाला, फिर उसके बाद एक्स वाई की निकाला, जबकि हम सीधे भी कर सकते हैं। देखो वन अपॉन एक्स की वैल्यू आ गई ना हमारी, अब हम इक्वेशन फर्स्ट में रख देते हैं। ये इक्वेशन फर्स्ट में आप देखेंगे कि हमारे पास एक्स और वाई था, अगर मैं यहाँ पर एक्स की वैल्यू रख दूँ तो वाई की वैल्यू आ जाएगी ऑटोमेटिकली, तो बी निकालने की जरूरत क्या है, तो सीधे सीधे हम इसमें रखा हमने, देखो तो वो था वन अपॉन टू एक्स था, तो one upon two into x की वैल्यू, लेकिन सफाई से रखेंगे तरीके से, plus one upon three y equal to two, यहाँ पर टू से टू कैंसिल आउट हुआ, वन अपॉन वन वन हो गया है, three y equal to two, ये वन राइट साइड में गया, देखिए घट गया, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन किया, वाई इक्वल टू आ गया हमारा वन अपॉन थ्री। तो it means x is equal to one upon two, y is equal to one upon three. It is one of the most important exercise और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बड़े ध्यान से आप इसको करें और इसके जो और पार्ट होंगे उनमें से जो जो इंपॉर्टेंट होंगे उनको मैं कराऊंगा, वैसे सभी का तरीका सेम है।